Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं फिर से स्टॉक लेके आ गया हूं Axis Bank Ltd. अब देखिए, पिछले हफ्ते में targets अचीव हो जाने के बाद मैं अगले हफ्ते के लिए भी टारगेट्स बताया था, पर स्टॉक नीचे नहीं गया है 430 के लेवल के नीचे दोस्तों। और ये थंबनेल पे भी आप जो देख रहे हैं targets, ये targets 470, 490, ये मेरे शॉर्ट टर्म और प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म targets है दोस्तों। अगर आप इस Axis Bank के स्टॉक को किधर भी बाई कर रहे हैं तो आराम से रुकिए, बेफिक्र रुकिए, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि targets अचीव होने वाले हैं। अब आज जो पिछली बार मैंने वीकली targets बताए थे वो वीकली targets मैं आज के वीडियो में बताने वाला हूं। और इस हफ्ता Axis Bank की स्ट्रैटेजी क्या होने वाली है, कौन से लेवल पे एवरेज करेंगे, इसका प्राइस एक्शन क्या चल रहा है, इसका मूवमेंट क्या चल रहा है, वो सभी आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं दोस्तों। और मेरे पिछले वीडियो में मैंने intraday करने के लिए targets दिए थे, वो भी बहुत सक्सेसफुली अचीव हो गए हैं। अगर आप वो targets पे भी काम कर रहे होंगे मेरे पिछले वीडियो के तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। कभी भी आप एक स्टॉक में ट्रेड कर रहे हैं तो पहले प्राइस एक्शन पे जाइए। प्राइस एक्शन क्या बन रहा है वो डिपेंड करता है कि स्टॉक कैसे ट्रेड करेगा intraday के अंदर। और देखिए, कभी भी आपको स्टॉक के अंदर प्रॉफिट चाहिए तो पहले नुकसान उठाना होगा, बाद में प्रॉफिट होगा। अगर जब का जब भी प्रॉफिट हो गया तो आपको नुकसान का मज़ा भी नहीं आएगा दोस्तों। यह मेरी तरफ से मैं बता रहा हूँ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि हर स्टॉक में पैसा डालते जाए, हर स्टॉक में नुकसान होते जाए, ऐसे नहीं बोल रहा हूँ मैं। बस एक हिसाब से बोल रहा हूँ कि अगर आप कोई से स्टॉक में भी ट्रेड कर रहे हैं, आपका 100% कैपिटल है, यानी आपके पास टेन के, ट्वेंटी के, थर्टी के, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, कितना भी आपका कैपिटल होगा, उसके अंदर आधा कैपिटल यानी 25% ऑफ कैपिटल या 50% ऑफ कैपिटल, जितना भी आप समझ रहे हैं आप स्टॉक मार्केट में लगाना चाहते हैं, 50% ऑफ कैपिटल से पहले ट्रेड करिए। अगर टारगेट अचीव हो रहे हैं तो ठीक है, अगर टारगेट अचीव नहीं हो रहे हैं तो बाकी का जो 50% कैपिटल होता है उससे ट्रेड करने की कोशिश करिए, यानी एवरेज करने की कोशिश करिए। आपका बिलो एवरेज, ओवरऑल एवरेज जो भी बन जाएगा उसके ऊपर स्टॉक जाता हुआ दिखा, आपको नॉर्मल प्रॉफिट चाहिए तो नॉर्मल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाए, डबल प्रॉफिट चाहिए तो डबल प्रॉफिट में भी एग्जिट हो जा सकते हैं दोस्तों। पर स्टॉक मार्केट में कभी भी ट्रेड करने के लिए आरएसआई, प्राइस एक्शन और मूवमेंट बहुत ज़रूरी होता है। अगर बिना मूवमेंट के स्टॉक में घुसेंगे तो नुकसान होगा ही होगा। मेरे पिछले हफ्ते में मैंने क्या बताया था, आप लोगों को सभी को क्या बताया था, टारगेट अचीव हो जाने के बाद डबल टारगेट बताया था, पर उसके डबल टारगेट जो लास्ट टारगेट्स थे मेरे इंट्राडे के लिए, नेक्स्ट वीक के लिए, यानी अगले वीक के लिए थे, वो वीक टारगेट ये बिलो 430 टच नहीं कर पाया है, इसके लिए इसके अंदर वीक के टारगेट अचीव नहीं हुए। इसके लिए आगे चल के जो वीक के टारगेट्स है वही मैं आपको बताने वाला हूँ आज के वीडियो में। बिलो 430 वो कैसे इसके अंदर एंट्री करे, कैसे स्ट्रैटेजी बनाए, क्या इसके अंदर रिवर्सल आने वाली है, सभी के बारे में आज के वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों पिछली बार जो पिछले हफ्ते में, यानी आज का सैटरडे भी हफ्ते में मिल के आता है, पर अपना मार्केट मंडे टू फ्राइडे होता है, उसके हिसाब से मैंने 25 या बिलो 25 के नीचे Axis Bank को एंट्री करने के लिए कहा था, एग्जैक्ट 25 पे कहा था, एग्जिट बताया था 440 लेवल्स। आप देख सकते हैं 440 लेवल्स वो दिन ही एग्जिट हो गए हैं दोस्तों, क्योंकि उससे पहले जब ये स्टॉक रिवर्सल जा रहा था आप घबरा रहे थे, मैं आप लोगों को बोल रहा था कि घबराइए मत, डरिए मत, स्टॉक में कितना भी रिवर्सल देखने को मिला, कितना भी आप लोगों को ये नीचे जाता हुआ देखने को मिला, डरिए मत। 425 या 425 के नीचे एग्जैक्ट लेवल पे एंट्री करिए, इसके अंदर आप सभी को प्रॉफिट हो रहा मैं बता रहा था। देखिए वो उसके दिन ही वो वाला लेवल टच करने के बाद उसके दिन ही हम लोगों को अप ट्रेंड 440 पे एग्जिट करा दिया है। उसके बाद स्टॉक कितना भी ऊपर जाने लगा, फिर से वीडियो अपलोड करके एक ही बात कह दिया था कि इसके अंदर एंट्री मत करिए दोस्तों, इसके अंदर रिवर्सल आएगी, स्टॉक जाएगा 430 बिलो इस बार। पर देखिए स्टॉक 434 जाके फिर अप ट्रेंड में जाके रुका है 440 के लेवल के पास। अभी भी कह रहा हूं मैं, इधर एंट्री कर लीजिए, अभी के लिए 430 का मत देखिए, अभी इसके अंदर एंट्री कर लीजिए। कर लेके आप इसके अंदर 420 तक एवरेज करिए, फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करेंगे तो आपको 420 तक फाइव, फोर एवरेज होंगे। अगर आप सेवन रुपीज़ के हिसाब से करेंगे तो थ्री एवरेज होंगे, अगर आप नाइन रुपीज़ के हिसाब से करेंगे तो टू एवरेज होंगे, इलेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करेंगे तो एक एवरेज होगा। इसके अंदर किधर भी आप एंट्री करके एवरेज करने की कोशिश कर रहे हैं, स्टॉक अगर 420 के ऊपर या 425 के ऊपर भी जाने लगा, इलेवन रुपीज़ नाइन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करेंगे तो आपको प्रॉफिट देना स्टार्ट हो जाएगा। अगर सेवन रुपीज़ फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करेंगे तो 430 के ऊपर ही आप सभी को इसके अंदर प्रॉफिट मिलना स्टार्ट हो जाएगी जो आप एवरेज करेंगे। अब देखिए, अब आप सोच रहे होंगे क्या स्टॉक नीचे ही नहीं गया, हम लोग को एवरेज का चांस नहीं मिला है, तो बहुत बढ़िया है दोस्तों, एवरेज का चांस नहीं मिल रहा है तो जो आपको प्रॉफिट होने वाली है वो नॉर्मल प्रॉफिट होगी। आपका एग्जिट होगा नॉर्मल प्रॉफिट का 470 पे। अगर इसके अंदर एग्जिट नहीं हो पा रहे हैं, आप लोगों को लग रहा है प्राइस बहुत दूर है, आप 460 पे भी आराम से एग्जिट हो सकते हो Axis Bank के स्टॉक के अंदर। और आरएसआई में जो डाउन ट्रेंड टारगेट को, यानी ये डाउन ट्रेंड लेवल को टच कर रहा था बिलो 20, जब भी मैंने आपको एनालिसिस करके बता दिया था दोस्तों डाउन ट्रेंड है, ये अपना हाई पकड़ेगा ही पकड़ेगा। मैं सोच रहा था ये ऐसा ऊपर अप ट्रेंड लाइन ब्रेक करके हाई पकड़ेगा, पर उससे पहले ही इसने हम लोगों के टारगेट अचीव करा दिए। पर देखिए फिर से बॉटम लेवल टच हो रहा है, फिर up trend R S I average movement में जा रहा है, ये फिर से अप ट्रेंड भी टच करा तो हम लोगों को नॉर्मल प्रॉफिट होनी है। अगर रिवर्सल गया तो आपको क्या करना है पता है दोस्तों, एवरेज। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। ये मैं टारगेट्स निकाला हूँ 24 अगस्त 2020 मंडे के लिए। मंडे के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट्स लेके चल सकते हो। मंडे ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए मेरे टारगेट्स का। अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हो और आप मेरे टारगेट्स के लिए भी नए हो, मेरे लेवल्स के लिए भी नए हो, तो बस आप एक महीने के लिए पेपर वर्क करिए। पेपर वर्क, पेपर वर्क करते वक्त भी आप बस स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा। और एक महीने में ओवरऑल प्रॉफिट क्या हो रहा है, ओवरऑल नुकसान क्या हो रहा है, उसका भी विजन आपको मिल जाएगा दोस्तों।